आज का टॉपिक है S M C R model of communication. So I hope कि आपको पता होगा कि what is communication. Communication का मतलब होता है जब भी हम अपने थॉट को या फिर आइडिया को या फिर इमोशन को किसी के साथ शेयर करते हैं या फिर ट्रांसमिट करते हैं या फिर समझ सकते हो इम्पार्ट करते हैं, तो उसे कहा जाता है communication. सो, आज हम communication के एक model को डिस्कस करेंगे जिस model का नाम है S M C R model. Okay, इसीलिए इसका नाम रखा गया है S M C R model of communication. Next देखो, ये जो model है इस model को डेविड बल्लो साहब क्रिएट किए थे। Okay, David Berlo created the S M C R model of communication. और इस एस एम सी आर का फुल फॉर्म है sender, message, channel and receiver. तो अभी आपके मन पे एक डाउट आता रहेगा कि ऑलरेडी हम एस एम सी आर को एलिमेंट्स ऑफ communication पे पढ़ चुके हैं, तो इस model पे हम एक्स्ट्रा क्या पढ़ेंगे। इस model पे आप कुछ फैक्टर को देखोगे जो फैक्टर इन चार को इन्फ्लुएंस करती है। ओके, तो देखो यहीं पे लिखा गया है this model include four component to describe the communication process, sender, message, channel and receiver, and each one of them affected by many factor. ये जो एक एक जो चीज़ है, जो सेंडर है, मैसेज है, चैनल है, जो रिसीवर है, कुछ कुछ फैक्टर इनको इन्फ्लुएंस करती है। तो क्या क्या वो फैक्टर है, उन फैक्टर को हम देखेंगे इस model पे। ये जो model है, ये model एनकोडिंग और डिकोडिंग के ऊपर भी फोकस करता है। एनकोडिंग क्या है, डिकोडिंग क्या है, मैं बाद में आपको समझा दूंगी। अभी फ़िलहाल के लिए हम सिर्फ उन फैक्टर को डिस्कस करेंगे जो इन चार को इन्फ्लुएंस करती है। सो नेक्स्ट इस model को देखो। इस model के ऊपर लिखा गया है एस एम सी आर। इस डायग्राम को एग्जाम पे ज़रूर बनाना। ऊपर एस एम सी आर लिखा गया है, यानी वो सारे एलिमेंट्स लिखे गए हैं। नीचे ऐसे कुछ कुछ फैक्टर लिखे गए हैं बॉक्स पे, और ये वो फैक्टर है जो इन चार को इन्फ्लुएंस करती है। यानी सोर्स के नीचे जो जो फैक्टर है वो सोर्स को इन्फ्लुएंस करेगा, मैसेज के नीचे जो जो फैक्टर है वो मैसेज को इन्फ्लुएंस करेगा, चैनल के नीचे जो जो फैक्टर है वो चैनल को इन्फ्लुएंस करेगा, रिसीवर के नीचे जो जो फैक्टर है वो रिसीवर को इन्फ्लुएंस करेगा। ओके, सो देखो इस डायग्राम से और एक पॉइंट भी आपका क्लियर हो चुका होगा कि सोर्स के नीचे जो जो फैक्टर है रिसीवर के नीचे भी वही सेम टू सेम चीज़ें फैक्टर है। यानी सोर्स को जो जो चीज़ें अफेक्ट करेगा रिसीवर को भी वही वही चीज़ें इन्फ्लुएंस करेगा। ओके, नेक्स्ट देखो, सोर्स का काम क्या है, वो एक मैसेज भेजता है, वो भी एक माध्यम से यानी एक चैनल से भेजता है टू the receiver. मान लो अगर मैसेज में कोई गड़बड़ी आ जाती है, यानी मैसेज जो एलिमेंट है अगर उसमें कोई गड़बड़ी आ जाएगा तो रिसीवर तक बात नहीं पहुंचेगा, और अगर पहुंच भी गया तो रिसीवर क्लियरली समझ नहीं पाएगा। जैसे कभी-कभार हमारे दोस्त लोग भी व्हाट्सएप पे मैसेज करते टाइम इतना टाइपिंग मिस्टेक कर लेते हैं कि कुछ समझ में ही नहीं आता है। तो देखो यहीं पे जो सेंडर ने मैसेज भेजा था वो रिसीवर तक पहुंच तो गया, पर इतनी स्पेलिंग मिस्टेक थी कि रिसीवर को कुछ समझ में ही नहीं आया, यानी इफ़ेक्टिव communication नहीं हुआ। तो सारे एलिमेंट्स का ठीक होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, तो इस model पे हम और एक चीज़ भी डिस्कस किए कि इन चार को कुछ कुछ फैक्टर इन्फ्लुएंस करती है, यानी प्रभावित करती है। तो सोर्स के नीचे जो जो फैक्टर है, अगर इन फैक्टर में भी अगर कोई प्रॉब्लम आ जाएगा तो सोर्स पे प्रॉब्लम आएगा, और अगर सोर्स पे प्रॉब्लम आएगा तो इफ़ेक्टिव communication नहीं होगा। ओके, तो ये जो नीचे जो फैक्टर हैं, इन फैक्टर का भी सही होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, अगर ये फैक्टर अगर सही रहेंगे तो आपके एलिमेंट्स ठीक रहेंगे, और अगर एलिमेंट्स ठीक रहे तो मैसेज ज़रूर रिसीवर तक पहुंचेगा। ओके, और वो भी करेक्टली पहुंचेगा। सो I hope कि आपको समझ में आया होगा मैं क्या बोली। ओके, नेक्स्ट देखो, आगे आपके पॉइंट आगे और थोड़ा थोड़ा क्लियर होंगे। पहला देखो सेंडर। सेंडर मतलब क्या है, जो मैसेज भेजता है। जैसे मैं आपको अभी पढ़ा रही हूँ तो मैं सेंडर हूँ और आप रिसीवर हो, क्योंकि मैं ही हूँ जो मैसेज को स्टार्ट कर रही हूँ, यानी मैं ही हूँ जो मैसेज को भेज रही हूँ। तो जो मैसेज भेजता है उसे कहा जाता है sender. Sender of the message is the source who creates and send the message to the receiver. Source is the start of the communication process, या फिर सोर्स वो पर्सन हो सकता है जो मैसेज को एनकोड करता है। तो एनकोडिंग क्या है, डिकोडिंग क्या है, एनकोडर क्या है, डिकोडर क्या है, ये हम बाद में समझेंगे। ओके, नेक्स्ट देखो, factor that may influence the sender are also applicable to the receiver. ये पॉइंट हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि जो जो फैक्टर सेंडर को इन्फ्लुएंस करती है वही वही फैक्टर रिसीवर को भी इन्फ्लुएंस करती है। बल्लो का जो S M C R model of communication था वो कुछ फैक्टर को आइडेंटिफाई किया है जो सोर्स को इन्फ्लुएंस करता है। ओके, नेक्स्ट देखो, तो एक एक करके हम देखेंगे। तो हम अभी सेंडर को भी देखेंगे और रिसीवर को भी देखेंगे, क्योंकि सेंडर को जो जो फैक्टर इन्फ्लुएंस करती है रिसीवर को भी वही वही फैक्टर ही इन्फ्लुएंस करती है। तो पहला है आपका communication स्किल। ये आपको I think पता होगा, आजकल तो communication स्किल को इम्प्रूव करने के लिए बहुत सारे कोर्सेज का भी आ रहा है कि ताकि आप अपने communication स्किल को थोड़ा इम्प्रूव कर सको। communication स्किल का मतलब होता है it is the ability to read, write, speak and listen. जैसे मैं अभी एक एग्जांपल ले रही हूँ कि मान लो कि मैं अभी पढ़ा रही हूँ, जैसे बीच बीच में ऐसे अटक जाऊँगी, यानी मेरी क्या होगी, स्पीकिंग एबिलिटी अगर ख़राब होगी तो मैं बीच बीच में अटक जाऊँगी, या फिर पढ़ाती रहूँगी, बीच बीच में मैं आपको बोलूँगी अरे सॉरी सॉरी मैं गलत थोड़ा पढ़ा ली। ऐसे अगर मैं बार बार ऐसे अगर बोलते जाऊँगी तो आप क्या करोगे, वीडियो को बंद करके चले जाओगे। ओके, तो जो सेंडर है उसका speaking ability, reading ability, writing ability और लिसनिंग एबिलिटी ठीक होना चाहिए, ताकि वो जब भी मैसेज भेजेगा रिसीवर को तो वो रिसीवर को बात समझ में आएगा। ओके, वैसे ही सेम टू सेम चीज़ें रिसीवर के पास भी होना चाहिए। जैसे मान लो मैं, मैं अपनी तरफ से बहुत अच्छा पढ़ा रही हूँ, पर अगर आपकी अगर लिसनिंग एबिलिटी अगर ख़राब है, अगर आप पाँच दस मिनट भी मतलब एक जगह पे टिक के सुन नहीं सकते हो। अगर आपकी लिसनिंग एबिलिटी अगर ख़राब है तो आप मेरी बात नहीं सुनोगे, चाहे मैं कितना भी अच्छा पढ़ा लूँ, आप बिल्कुल भी सुन नहीं पाओगे। तो आपकी communication स्किल भी अच्छी होनी चाहिए। ओके, तो देखो अगर communication स्किल अगर ठीक रहेगा, ये वो फैक्टर है जो सोर्स को इन्फ्लुएंस करती है, तो communication स्किल अगर ठीक रहेगा तो सोर्स अच्छा रहेगा और रिसीवर अच्छा रहेगा, तो सोर्स जो भी मैसेज भेजेगा रिसीवर तक वो बात अच्छे से पहुंचेगा, यानी इफेक्टिव communication होगा। ओके, फैक्टर जो मैं आपको बताई थी ये वो फैक्टर है कि अगर ये लोग अगर ठीक रहेंगे तो इफेक्टिव communication होगा, और अगर ये फैक्टर में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाएगा तो इफेक्टिव communication नहीं होगा। ओके, इफेक्टिव communication का मतलब होता है सेंडर जो भी मैसेज भेजता है वो रिसीवर तक ठीक से बात पहुंचता है, यानी करेक्टली पहुंचता है, और रिसीवर को भी बात सारी समझ में आती है जो सेंडर ने भेजा होगा। नेक्स्ट देखो एटीट्यूड। एटीट्यूड का मतलब होता है बिहेवियर। जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ तो मेरी तरफ से एक अच्छा बिहेवियर होना चाहिए। अगर मैं ऐसे अगर पढ़ाती रहूँगी, बीच बीच में अगर मैं आपको ऐसे गाली दूँगी तो आप मेरे से नहीं पढ़ोगे। तो मेरी तरफ से एक अच्छा बिहेवियर होना चाहिए। सेम टू सेम चीज़ें आपकी तरफ से भी एक अच्छा रिस्पॉन्स होना चाहिए। अगर जैसे मैं पढ़ाती हूँ, मतलब मैं अपनी तरफ से बहुत अच्छा पढ़ा रही हूँ, पर अगर क्लास पे आप अ, ऐसे आलस जैसे अगर बैठे हो, मतलब, अ, मतलब ऐसे कोई इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे हो, तो मुझे भी पढ़ाने के लिए मन नहीं लगेगा। तो दोनों तरफ से बिहेवियर ठीक होना चाहिए। जैसे यहीं पे एक एग्जाम्पल भी है कि, अ, for the student attitude is to learn more and more, for teacher it is to help teach. अगर स्टूडेंट अगर, अ, क्लासरूम पे अगर एक क्यूरोसिटी दिखाएंगे कि हमें और जानना है और जानना है, तो टीचर को भी लगेगा कि नहीं मैं अच्छे से पढ़ाऊँगा। ओके, अगर बच्चे ही अगर आलस जैसे अगर क्लास पे बैठे रहेंगे तो टीचर को भी मन नहीं लगेगा। ओके, दोनों तरफ से बिहेवियर ठीक रहना चाहिए। नेक्स्ट है आपका नॉलेज। नॉलेज का मतलब है जैसे मैं अभी पढ़ा रही हूँ आपको S M C R model, तो पहले मुझे अच्छे से समझना होगा, मतलब S M C R model को पहले मुझे अच्छे से समझना होगा, मतलब S M C R model के ऊपर मेरा एक अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए। अगर मुझे ही S M C R model अगर समझ में नहीं आता तो मैं आपको क्या समझाऊंगी। तो नॉलेज भी होना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, नेक्स्ट देखो सोशल सिस्टम का मतलब होता है it include the various aspect of society like value, belief, culture, religion and general understanding of the society. इसका मतलब है कि सेंडर और रिसीवर का अगर सोशल सिस्टम अगर दोनों अगर इक्वल रहेगा तो इफेक्टिव communication होने के ज़्यादा चांसेस हैं। जैसे मान लो अभी आप इंडिया के हो तो मैं कुछ, अ, अगर पढ़ा रही हूँ, अगर मुझे कोई एग्जाम्पल लेना है तो मैं इंडिया का कोई एग्जाम्पल लेके आपको समझा सकती हूँ। मान लो अग-, अगर अभी मैं कोई चाइना या फिर रशिया के बच्चे को अगर मैं पढ़ाऊँगी तो इफ़ेक्टिव communication नहीं होगा। ओके।
क्योंकि उसका अलग, अ, वैल्यू होगा, उसका एक अलग बिलीफ सिस्टम होगा, दुनिया को देखने का नज़रिया उसका अलग होगा, मेरा अलग होगा, तो इफ़ेक्टिव communication नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट देखो कल्चर। कल्चर मतलब क्या है? It refers to the cultural background और the sender of the sender और रिसीवर। तो सेंडर और रिसीवर का सेम अगर कल्चर होगा तो इफ़ेक्टिव communication होने के ज़्यादा चांसेस हैं। ओके, प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम जब स्कूल पे भी जाते हैं तो बहुत सारे कल्चर के स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत सारे कल्चर के टीचर भी आते हैं, पर हम उनसे बात तो करते हैं ना, तो ये हमेशा पॉसिबल नहीं है कि सेंडर और रिसीवर का सेम ही कल्चर होगा, क्योंकि प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपका मैसेज। मैसेज का मतलब होता है कि सेंडर अपनी तरफ से जो जो चीज़ भी रिसीवर को भेजता है उन सारे को हम कहते हैं मैसेज। ओके, यानी message is the package of information और meaning that is sent from the sender to the receiver. यानी सेंडर अपनी तरफ से जो भी भेजता है रिसीवर को हम उसको कहते हैं मैसेज। तो वो कुछ भी फॉर्म का हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, स्पीच हो सकता है। जैसे आप व्हाट्सएप पे भेजते हो ना, कभी कभार आप हैप्पी बर्थडे पूरा टाइप करके भेजते हो, कभी कभार आप एक केक का इमोजी भेज देते हो, कभी कभार आप हार्ट का एक शेप भेज देते हो अपनी दोस्त को। तो जो भी आप अपनी तरफ से भेजते हो उन सारे को हम कहते हैं मैसेज। ओके, कभी कभार आप स्टिकर भेज देते हो, कभी कभार वीडियो भेज देते हो, कभी कभार ऑडियो, कभी कभार हम किसी के, अ, किसी के साथ ऐसे इशारे पे भी बात करते हैं, यानी एक्सप्रेशन से भी बात करते हैं, पेंटिंग से भी बात करते हैं, अ, मतलब पेंटिंग के ज़रिए भी बात करते हैं, गेस्चर यानी हाथ पाँव मुंडी हिला के भी बात करते हैं। तो सेंडर अपनी तरफ से जो भी भेजता है उन सारे को हम कहते हैं मैसेज। ओके, तो message is influence by. Okay, next है कंटेंट। कंटेंट मतलब है सेंडर ने जो भी मैसेज रिसीवर को भेजा है उस मैसेज का बिगनिंग टू एंड कैसा था, यानी कंटेंट कैसा था। कभी-कभार होता है ना, यूट्यूब पे वीडियो हम देखते रहते हैं और आधे से ही बंद करके हम चले जाते हैं क्योंकि हमें वो कंटेंट पसंद नहीं आता है। तो कंटेंट भी अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। देखो एक एक जो फैक्टर है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि अगर इन फैक्टर पे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो एलिमेंट्स पे प्रॉब्लम आ रहे हैं। एलिमेंट्स आपके क्या क्या हैं? SMCR, और हमको पता है यही वो फैक्टर है जो इन एलिमेंट्स को इन्फ्लुएंस कर रही है। तो अगर फैक्टर में कुछ प्रॉब्लम होगा तो एलिमेंट्स पे प्रॉब्लम आएगी, और अगर एलिमेंट्स पे ही अगर कोई प्रॉब्लम आ जाएगा तो इफ़ेक्टिव communication तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ communication भी नहीं होगा। ओके, सो इन फैक्टर का ठीक होना भी बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट है एलिमेंट। एलिमेंट का मतलब होता है जो भी आपके नॉन वर्बल एस्पेक्ट है। नॉन वर्बल का मतलब है जहाँ पे हम वर्ड या फिर सेंटेंसेस का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, जहाँ पे हम गेस्चर, साइन, गेस्चर का मतलब होता है हाथ पाँव मुंडी हिला के जो बात करते हैं, कभी कभार इशारे पे बात करते हैं, कभी कभार साइन या फिर सिंबल पे हम बात करते हैं, उन सारे को हम एलिमेंट्स की कैटेगरी पे डाल दिए हैं।
जैसे मान लो आपके सामने मैं अभी पढ़ा रही हूँ और टेक्स्ट बुक पे लेफ्ट हैंड के बारे पे कुछ है, पर मैं बार बार अपने राइट हैंड को दिखा रही हूँ, तो आपके मन पे कन्फ्यूजन आएगा क्योंकि टेक्स्ट बुक पे लेफ्ट हैंड के बारे पे बात है, पर मैम बार बार अपने राइट हैंड को दिखा रहे हैं, यानी गेस्चर पे कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो गेस्चर के वजह से इफेक्टिव communication नहीं हो रहा है, यानी आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही है। तो एक एक एलिमेंट भी बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट का मतलब होता है किस मैसेज, मतलब किस वे पे आप अपने मैसेज को भेजें, यानी इनफॉर्मल होके भेजें या फिर फॉर्मल होके भेजें। अगर आप एक फॉर्मल जगह पे कोई इंटरव्यू पे जाओगे और इनफॉर्मल पे अगर बात करोगे तो आपकी बात कोई नहीं सुनेगा। ओके, सो ये जो ट्रीटमेंट है इसका भी ठीक होना बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट है स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर का मतलब होता है the structure of the message refers to the way in which it was structure, मतलब किस तरीके से वो मतलब बनाया गया है। ओके, जैसे मान लो अभी आपको मैं बोलूँगी it is raining outside, तो आपको समझ में आया कि बाहर बारिश हो रही है। अगर मैं आपको बोलूँगी रेनिंग आउटसाइड is it, अगर ऐसे करके अगर बोलूँगी तो आपको मेरी बात समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जो मेरा जो मैसेज था उसका स्ट्रक्चर बहुत ही ख़राब था, इतना ख़राब था कि इफ़ेक्टिव communication नहीं हुआ। ओके, नेक्स्ट है कोड। कोड का मतलब होता है किस फॉर्म पे आप अपने मैसेज को भेजें, यानी text, language, video, gesture, music, यानी किस फॉर्म पे आप अपनी मैसेज को भेजें to the receiver. Channel, channel का मतलब होता है सेंडर जो भी मैसेज रिसीवर को भेज रहा है तो वो कौन सा माध्यम को वो यूज कर रहा है। Okay, it is the medium use to send the message, और वो मीडियम ऐसा होना चाहिए कि रिसीवर के पास भी वो एक एबिलिटी हो कि वो उस चीज़ को पिकअप कर पाए। ओके, जैसे मान लो अभी मैं किसी के सामने बात कर रही हूँ पर उसको सुनाई ही नहीं देता है, तो मेरा सारा बोलना बेकार है, क्योंकि मैं जिस सेंस ऑर्गन को इस्तेमाल कर रही हूँ, जिस मीडियम से मैं भेज रही हूँ, रिसीवर के पास वो एक एबिलिटी ही नहीं है कि वो उस मीडियम को पिकअप कर पाए। ओके, सो चैनल का ठीक होना भी बहुत ही ज़रूरी है। तो आप जब भी किसी से बात कर रहे हो तो आपको ये एक देखना चाहिए कि आप जिस मीडियम से भेज रहे हो रिसीवर के पास वो एबिलिटी है या नहीं कि वो उस मीडियम को वो पिकअप कर पाए। ओके, अगर वो पिकअप कर पाएगा तो इफ़ेक्टिव communication होगा। तो आपको पता है कि जो चैनल होते हैं वो दो टाइप के हैं। पहला है आपका सेंसरी सिस्टम, ओके, और सेकंड है आपका डिजिटल। डिजिटल का मतलब होता है जो आपके व्हाट्सएप, फेसबुक जो है। पर देखो डिजिटल पे भी हम अपने सेंस ऑर्गन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे जब आप टाइप करते हो तो अपने टच सेंस का इस्तेमाल करते हो, यानी आप अपने स्किन का इस्तेमाल करते हो। इसीलिए SMCR model पे डिजिटल की बात नहीं की गई है, क्योंकि डिजिटल पे भी हम अपने सेंस ऑर्गन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहीं पे डायरेक्टली सेंसरी सिस्टम की बात की गई है। ओके, और ह्यूमन पे कितने सेंस ऑर्गन है क्या क्या सेंसरी सिस्टम है ये आपको पता होगा। हियरिंग पे eye, seeing eye, touching skin, smelling nose, tasting tongue. Okay, next देखो, रिसीवर का मतलब क्या है। अभी आप रिसीवर हो क्योंकि मैं बात कर रही हूँ और आप सुन रहे हो, तो आप अभी रिसीवर भी हो, ओके, रिसीवर भी हो और डिकोडर भी हो, क्योंकि आप सिर्फ सुन नहीं रहे हो मेरी बात को, आप समझ भी रहे हो। ओके, डिकोडर का मतलब होता है समझना। ओके, तो आप अभी रिसीवर भी हो और डिकोडर भी हो। नेक्स्ट है factor that may influence the sender are also applicable to the receiver. ये हमको पता है कि जो जो फैक्टर सेंडर को इन्फ्लुएंस करती है वही सारी फैक्टर रिसीवर को भी इन्फ्लुएंस करती है। तो एग्जाम पे अगर SMCR model आया तो आपके पास अगर भरपूर टाइम है तो सेंडर के नीचे जो जो फैक्टर को हम डिस्कस किए थे वही सारे फैक्टर आप रिसीवर के नीचे भी लिख सकते हो। और अगर टाइम नहीं है तो ये पॉइंट लिख लेना और इसको थोड़ा ऐसे हाईलाइट कर लेना। ओके, बिल्कुल मार्क नहीं कटेगा, बस ध्यान पे रखना कि इस पॉइंट को थोड़ा हाईलाइट कर लेना। ओके, नेक्स्ट है देखो, इस पॉइंट को देखो, इस पॉइंट पे हम देखेंगे कि एनकोडिंग क्या होती है। एनकोडिंग का मतलब होता है, देखो ये सेंडर है, ये आपका सेंडर है, सेंडर एक मैसेज भेज रहा है to the receiver how are you. फिर रिसीवर से एक मैसेज आ रहा है कि I am fine. तो जो आप अपनी तरफ से भेजते हो उसको कहा जाता है मैसेज, जो मैसेज भेजता है उसे हम कहते हैं सेंडर, जो रिसीव करता है हम उसे कहते हैं रिसीवर। सेंडर को हम एनकोडर भी कहते हैं। ओके, सेंडर को हम एनकोडर भी कहते हैं और रिसीवर को हम डिकोडर भी कहते हैं। डिकोडर का मतलब क्या है, जो समझ रहा है। ओके, जो कोड को डी मतलब डिकोड कर रहा है, यानी उस चीज़ को समझ रहा है। एनकोड का मतलब क्या है कि आप अपने थॉट को एक कोडिंग के फॉर्म पे ला रहे हो। जैसे जो सेंडर है अभी उसके मन पे है कि how are you, चलो इससे पूछते हैं, तो अगर वो नहीं बोले रहता how are you, तो रिसीवर को कैसे पता चलेगा कि सामने वाले के मन में मेरे लिए क्वेश्चन है कि how are you. तो अगर आपको किसी से बात करना है तो आपके मन में जो भी थॉट्स हैं उसको एक कोडिंग के फॉर्म पे लाना होगा। अगर आप अपने मन की बात मन पे ही रख लोगे तो सामने वाले को कैसे पता चलेगा। आपको अपने जो थॉट्स हैं उसको एक communication प्रोसेस पे लाना होगा, एक कोडिंग के फॉर्म पे लाना होगा, ताकि सामने वाला जो भी है वो आपकी बात को समझ पाए। ओके, इस प्रोसेस को हम कहते हैं एनकोडिंग। ओके, जिस प्रोसेस से आप अपने थॉट को एक, अ, कोडिंग के फॉर्म पे ले आए, इस फॉर्म को हम कहते हैं एनकोडिंग। और डिकोडिंग का मतलब होता है जिस प्रोसेस से रिसीवर ने सेंडर की बात को समझा है, ओके, डिकोड किया है। नेक्स्ट पॉइंट है Barlow's model believe that for effective communication to take place the source and the receiver need to be on the same level, only then communication will happen और टेक प्लेस प्रॉपरली। बर्लो साहब ये बोल रहे थे कि सेंडर और रिसीवर का सेम लेवल पे होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर सेम लेवल पे होंगे तभी ही इफ़ेक्टिव communication होगा या फिर communication होगा। ओके, बाद में इस पॉइंट के लिए उनको बहुत सारी क्रिटिसिज्म भी मिला था। ओके, क्योंकि प्रैक्टिकली ये इम्पॉसिबल है कि हमेशा सेंडर और रिसीवर सेम लेवल पे ही होंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या क्या उनको क्रिटिसिज्म मिला था। पहला है there is lack of feedback, the effects are practically unknown. इनके model पे कोई भी फीडबैक नाम का कोई हेडिंग नहीं था। ओके, इस, अ, model पे हम सिर्फ चार ही एलिमेंट्स को पढ़े हैं, that is SMCR। इनके model पे कोई भी फीडबैक नाम का कुछ भी एलिमेंट नहीं है। देखो फीडबैक का मतलब होता है it is a response of a receiver. तो देखो अगर आप किसी से बात कर रहे हो तो रिसीवर का रेस्पॉन्स ज़रूर आता है। कभी-कभार ऐसा होता है कि रिसीवर कुछ रेस्पॉन्स नहीं करता है, पर रिसीवर का रेस्पॉन्स आता ही आता है, मतलब 90% 80% के केसेस पे वो आता ही आता है। पर इनके model पे फीडबैक नाम का कोई हेडिंग ही नहीं है। जैसे मतलब इनके model के हिसाब से सिर्फ सेंडर बात करेगा और रिसीवर सिर्फ चुपचाप सुनता रहेगा, यानी रिसीवर की तरफ से कोई भी रेस्पॉन्स नहीं आएगा, ऐसा नहीं होता है। मतलब practically it is very impossible. Okay, इसीलिए इनको क्रिटिसिज्म मिला था बल्लो साहब को। नेक्स्ट है it does not mention the barriers to communication. इनके model पे कोई बैरियर नाम की चीज़ भी नहीं थी। बैरियर ज़रूर होता है communication पे। ओके, 95% के केसेस पे होता ही होता है। ओके, जैसे अभी मैं जैसे वीडियो आप देख रहे हो तो ऐसा हुआ होगा कि बीच पे आपको आपकी मम्मी बुलाई होगी या फिर दोस्त का फ़ोन आया होगा या फिर आप पढ़ते रहोगे बीच पे और कोई और कुछ सोच लिए होगे, यानी साइकोलॉजिकल बैरियर आ गया होगा। तो बैरियर आता ही आता है। ओके, 80% 70% के केसेस पे बैरियर आता ही आता है। जैसे स्कूल पे भी टीचर हमको पढ़ाते रहते हैं तो कभी-कभार हम अपने घर के बारे पे सोच लेते हैं, कभी-कभार अपन, हमारा दोस्त कुछ बोल देता है। तो ऐसा नहीं है कि सेंडर जो भी बात करेगा और जो भी मैसेज अपनी तरफ से भेजेगा वो करेक्टली और वो पूरा एक्यूरेटली रिसीवर तक पहुंचेगा। बीच-बीच पे बैरियर ज़रूर होता है। ओके, पर इनके model पे कोई बैरियर नाम की चीज़ ही नहीं थी। नेक्स्ट है, uh, there is no room for noise. इनके model पे कोई नॉइज नहीं था, यानी कोई डिस्टर्बेंसेस नहीं था। ओके, तो ये देखो हर बार मतलब, अ, पॉसिबल नहीं है। जैसे घर पे भी बात करते रहते हो तो कभी-कभार और कुछ आवाज़ आ जाती है ज-, जिसके वजह से हमको समझ में नहीं आता। जैसे मैं वीडियो भी बना रही हूँ तो बीच-बीच में ऐसा कुछ आवाज़ आया होगा तो नॉइज होते ही होते हैं। ऐसा हो सकता है कि आप उस चीज़ को इग्नोर करो पर नॉइज रहता है। ओके, नेक्स्ट है it is a rather complex model. इनके model पे बैरियर नहीं था, नॉइज नहीं था, फीडबैक नहीं था, इसलिए इस model को एक कॉम्प्लेक्स model की तरह समझा गया। नेक्स्ट है it is a linear model of communication. इसका मतलब है कि सेंडर अपनी तरफ से मैसेज भेजेगा और रिसीवर पूरा चुपचाप रहेगा। ओके, मतलब सिर्फ एक ही लाइन पे, मतलब सिर्फ लीनियर model है, बाई डायरेक्शनल इनके model पे नहीं है। ओके, ये प्रैक्टिकली देखो पॉसिबल नहीं है, रिसीवर ज़रूर कुछ बोलेगा और अगर नहीं भी बोला तो हर बार तो ऐसा नहीं होगा ना।
नेक्स्ट है, it require people to be on the same level for effective communication to happen, however that really happens in everyday life. इनके हिसाब से, बल्लो साहब के हिसाब से कि अगर communication आपको चाहिए या फिर इफ़ेक्टिव communication चाहिए तो सेंडर और रिसीवर का सेम लेवल पे होना बहुत ही ज़रूरी है। सेम लेवल का मतलब है, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो आपका और मेरा कल्चर सेम होना चाहिए, हम दोनों का बिलीफ सिस्टम एक होना चाहिए, दुनिया को देखने का नज़रिया मेरा और आपका सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं होता है, मतलब practically it is very impossible. ऐसा थोड़ी है कि आप जब स्कूल जाओगे, कोई नए स्कूल पे आप चले गए तो सिर्फ आ, मतलब ढूंढते रहोगे कि मेरे कल्चर का कौन है, मेरे रिलीजन का कौन है, तभी आप उससे बात करोगे। ऐसा नहीं होता है। इसीलिए इसी पॉइंट के लिए उनको क्रिटिसिज्म मिला था कि हर बार ये पॉसिबल नहीं है, हर बार क्या बिल्कुल भी ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि India is a multilingual country, India पे बहुत सारे कल्चर के लोग हैं, तो ऐसे थोड़ी ना है कि आप सिर्फ ऐसे कल्चर ऐसे ढूंढ ढूंढ के ऐसे बात करोगे, तो ऐसा नहीं होता है, इसीलिए उनको क्रिटिसिज्म मिला था। ओके, सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.